नमस्कार, स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए जानते हैं हिमाचल के हर छोटे बड़े शहर से जुड़े 30 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले यदि आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। हिमाचल में किसानों से तीन रुपये प्रति किलो के हिसाब से गोबर खरीदेगी सरकार, कृषि मंत्री चंद्र कुमार का ऐलान। जी हां, हिमाचल में किसान भाइयों के लिए एक जरूरी खबर है। दरअसल प्रदेश की सुक्खू सरकार गोबर खरीद की अपनी गारंटी को जल्द पूरा करने जा रही है। इस संबंध में गोबर खरीदने की प्रक्रिया को लगभग पूरा कर लिया है। अब जल्द ही पशुपालक गोबर को बेच सकेंगे। में खास बात है कि किसानों से तीन रुपये प्रति किलो के आधार पर गोबर खरीदा जाएगा, पर गोबर साधारण नहीं, ऑर्गेनिक यानी जैविक तौर पर खरीदा जाएगा। इस बात की जानकारी कृषि मंत्री चंद्र कुमार ने शिमला में पत्रकारों से बातचीत के दौरान दी। हिमाचल में बासठ सौ संतानवे प्री प्राइमरी प्रशिक्षकों की भर्ती जल्द, बारहवीं में पचास फीसदी नंबर आए तो कर सकेंगे अप्लाई। जी राज्य सरकार प्री प्राइमरी कक्षाओं के बच्चों को पढ़ाने के लिए बासठ सौ संतानवे प्री प्राइमरी प्रशिक्षकों की भर्ती जल्द शुरू करेगी। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के नियमों के तहत ही इस भर्ती को करेगा। नियमों में किसी भी तरह की छूट नहीं मिलेगी। मैं सरकारी सरकारी स्कूलों में नर्सरी और केजी कक्षाओं वाले स्कूलों में भर्ती किए जाने वाले प्रशिक्षकों को सरकार ने प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा प्रशिक्षक का पदनाम दिया है। तो कट जाएगा बिजली और पानी कनेक्शन, शिमला नगर निगम ने जारी किया नोटिस, आखिर क्यों हो रहा है ऐसा? नगर निगम शिमला ने संपत्ति कर न देने वाले भवन मालिकों के बिजली व पानी के कनेक्शन काटने के लिए बिजली बोर्ड और शिमला जल प्रबंधन कंपनी यानी कि एसजेपीएन को पत्र लिखा है और इस मामले में जल्दी कार्रवाई करने के लिए कहा है। नगर निगम ने काफी समय से संपत्ति कर न देने वाले भवन मालिकों को बिजली व पानी काटने के नोटिस जारी कर रखे हैं। बता दें कि शहर में ऐसे सौ से ज़्यादा भवन मालिक हैं जिनके बिजली व पानी के कनेक्शन काटने के नोटिस जारी किए गए। इसके बावजूद इनके बिजली व पानी के कनेक्शन आज तक काटे नहीं गए। इसलिए नगर निगम प्रशासन ने अब सख्ती बरतते हुए बिजली बोर्ड और शिमला जल प्रबंधन निगम को कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। काम दूसरे राज्यों में और पेंशन हिमाचल से प्रतिनियुक्ति पर गए जेबीटी शिक्षकों पर अब सुक्खू सरकार ने की कार्रवाई। ये शिक्षा विभाग ने अन्य राज्यों में प्रतिनियुक्ति पर गए सौ जेबीटी शिक्षकों पर कार्रवाई की है। विभाग ने इन शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति रद्द कर वापस बुला लिया। वह साथ ही कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिए। वे पंद्रह दिन के भीतर इसका जवाब देना होगा। पूछा गया है कि जब इन्हें तीन वर्ष के लिए प्रतिनियुक्ति पर भेजा गया था तो क्यों नहीं लौटे? क्या इन्होंने प्रतिनियुक्ति को बढ़ाने का आवेदन विभाग के समक्ष किया था? जवाब आने के बाद इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल निदेशालय में रिपोर्ट देने के निर्देश दिए हैं। एचआरटीसी के उनसठ कंट्रैक्टरों को प्रमोशन के साथ मिली ट्रांसफर, दो साल का रहेगा प्रोबेशन पीरियड। हिमाचल पथ परिवहन निगम में लंबे अरसे के बाद उनसठ कंट्रैक्टरों को प्रमोशन का तोहफा मिला है। वह प्रमोशन के साथ कुछ कंट्रैक्टरों को ट्रांसफर भी कर दिया गया। यह सभी सब इंस्पेक्टर बनाए गए, जिनका दो साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा। मैं कुछ को उनके वर्तमान कार्यस्थल पर ही तैनाती दी गई है, जबकि कुछ को बदले गए। मैं प्रमोशन मिलने से सब इंस्पेक्टर बने कंट्रैक्टरों का वेतनमान भी बढ़ा है। मैं इनका पे मैट्रिक्स पच्चीस हज़ार छः सौ से इक्यासी हज़ार दो सौ का रहेगा।
इन सभी को एचआरसी प्रबंधन ने पाँच दिनों में नए कार्यस्थल पर ज्वाइनिंग देने को कहा है। यदि वह पाँच दिनों में सब इंस्पेक्टर के पदों पर ज्वाइनिंग नहीं देते तो उनकी प्रमोशन रद्द समझी जाएगी। जिन कंडक्टरों को प्रमोट करने के साथ ट्रांसफर किया गया है। एरियर न देने वाले कंपनियों पर होगी कार्रवाई। एसएमसी शिक्षकों को रेगुलर करने पर आई बड़ी अपडेट। ये प्रदेश के स्कूलों में अधिकतर वोकेशनल शिक्षक कंपनी के अधीन सेवाएं दे रहे हैं। मैं पूरे भारतवर्ष में वोकेशनल शिक्षकों के लिए यही पॉलिसी लागू है। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने वोकेशनल शिक्षकों की हड़ताल पर कहा कि इन शिक्षकों की जो भी उचित मांग है उन्हें पूरा कर लिया जाएगा। मैं पिछले साल इन वोकेशनल शिक्षकों की मांग थी कि उनके लिए छुट्टियों की व्यवस्था की जाए। मैं सरकार ने इस मांग को जायज समझते हुए इन शिक्षकों के लिए छुट्टियों का प्रावधान किया। मैं पूरे साल में इन शिक्षकों को बीस छुट्टियों का प्रावधान किया गया। मैं इस साल भी समग्र शिक्षा की ओर से पूरे प्रदेश में 600 से अधिक वोकेशनल ट्रेनर सेवाएं देंगे। मैं इसमें दो कंपनियों के नाम सामने आए हैं, मैं जिन्होंने इन शिक्षकों के लिए एरियर का प्रावधान नहीं किया है। ऐसी कंपनियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। दो दिन में हिमाचल पहुंचेगी 2600 टन डीएपी खाद। जब प्रदेश के किसानों की डीएपी खाद की समस्या अब दो तीन दिन में ही खत्म होने वाली है। वह कंपनी की ओर से इस सप्ताह के ही बुधवार व गुरुवार तक हिमाचल में करीब 2600 टन डीएपी खाद की सप्लाई कर दी जाएगी। यह खाद कंपनी द्वारा होशियारपुर यूनिट से 1300 टन व चंडीगढ़ यूनिट से 1300 से प्रदेश में सप्लाई की जाएगी। बता दें कि प्रदेश में नवंबर व दिसंबर माह में रबी फसलों के चलते गेहूं व सरसों की बिजाई बड़े स्तर पर होती है। इन फसलों की बिजाई के लिए किसान डीएपी खाद का प्रयोग भी बीज के साथ करते आ रहे हैं, परंतु इस बार डीएपी खाद न मिलने के कारण किसानों को काफ़ी दिक्कतें का सामना करना पड़ रहा था, परंतु अब किसानों की समस्याएं दूर हो जाएगी। आउटसोर्स कर्मियों के भरोसे हिमाचल में पर्यटन निगम बैठक में टेक्निकल स्टाफ की भर्ती का फैसला। Himachal Pradesh पर्यटन विकास निगम के होटल में आउटसोर्स आधार पर टेक्निकल स्टाफ की भर्ती होगी। यह फैसला मंगलवार को हुई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बैठक में लिया गया। वह बैठक की अध्यक्षता Himachal Pradesh पर्यटन विकास निगम के उपाध्यक्ष रघुबीर सिंह बाली ने की। मैं रघुबीर सिंह बाली ने माना है कि आउटसोर्स आधार पर निगम को कम वेतन पर कर्मचारी उपलब्ध होंगे। यही वजह है कि निगम आउटसोर्स आधार पर भर्ती कर रहा है। वह बाली ने कहा कि निगम कई अधिकारियों को प्राइवेट होटल इंडस्ट्री से तीन से पाँच गुना तक ज़्यादा वेतन देता है। मैं निगम की कोशिश है कि कम वेतन में आउटसोर्स कर्मचारी से ज़्यादा काम लिया जाए। इसके साथ ही Himachal Pradesh पर्यटन विकास निगम की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। मनाली के अलावा कई अन्य होटलों में निगम क्लब हाउस और आइस स्केटिंग रिंग की सुविधा भी दी जाएगी। डाकिया घर आएगा, आप जिंदा हैं, इसका प्रमाण पत्र बनाएगा, लगेगा सत्तर रुपये शुल्क। जी हां, अब डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र बनवाने के लिए पेंशन भोगियों को किसी भी प्रकार के कागज प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं होगी। अब पेंशनर घर पर आसानी से अपना जीवन प्रमाण पत्र बनवा सकेंगे। वह डाकिया घर पर ही पेंशनरों के चेहरे और अंगुलियों को स्कैन कर डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र बनाएगा।
पेंशनर को महज आधार संख्या व पेंशन का विवरण देना होगा। मैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने पेंशन भोगी कल्याण विभाग के साथ समझौता किया है। मैं समझौते के तहत एक से तीस नवंबर तक 800 शहरों और कस्बों में राष्ट्रव्यापी डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र बनाने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। 900 कर्मचारियों को नौकरी से हटाने पर रोक बरकरार, हाईकोर्ट ने पूछा कहां जाएंगे आठ साल से कार्यरत कर्मचारी। Himachal Pradesh उच्च न्यायालय ने उद्यान विभाग में बागवानी विकास परियोजना के तहत करीब 900 कर्मचारियों को नौकरी से हटाने पर लगी रोक बरकरार रखी है। मामले की अगली सुनवाई 25 नवंबर को होगी। मैं न्यायाधीश चतुर्सना रिवाल दुआ की एकल खंडपीठ ने विभाग से पूछा है कि जो कर्मचारी पिछले आठ साल से काम कर रहे हैं वे अब कहां जाएंगे। इस पर उच्च न्यायालय ने राज्य सरकार से रिपोर्ट तलब की है। विभाग की ओर से बताया गया है कि इन कर्मचारियों के साथ किया गया समझौता 31 अक्टूबर को खत्म हो गया, इसलिए इन्हें पदों पर बरकरार नहीं रखा जा सकता। मैं याचिकाकर्ता की ओर से पेश अधिवक्ता ने अदालत को बताया कि इन कर्मचारियों की नियुक्ति 2016 के बाद की गई थी। मैं इनमें से कई कर्मचारियों को सेवा देते हुए आठ साल तक का समय हो गया। अदालत में दलीलें दी गई कि इस परियोजना के तहत चालीस करोड़ रुपये विभाग के पास से बिना खर्च के पड़े हैं। इस बात पर अड़े वोकेशनल शिक्षक, शिक्षा मंत्री बोले हड़ताल को तुरंत करें खत्म। जे राजधानी शिमला के चौड़ा मैदान में वोकेशनल शिक्षकों का प्रदर्शन लगातार दूसरे दिन यानी कि मंगलवार को भी जारी रहा। मैं शिक्षक बातचीत के लिए बुलाने पर अड़े हैं। हरियाणा की तर्ज पर नीति बनाने, वेतन का एरियर जारी करने और निजी कंपनियों को बाहर करने की शिक्षक मांग उठा रहे हैं। मैं सरकार से वार्ता नहीं होने की स्थिति में शिक्षकों ने सचिवालय के बाहर प्रदर्शन शुरू करने की चेतावनी दी है। उधर सर्द मौसम के बीच मंगलवार को भी चौड़ा मैदान में ही तंबू लगाकर शिक्षकों ने दूसरी रात काटी। वह सोमवार रात भी शिक्षक यहीं रहे थे। बुधवार को भी शिक्षकों का प्रदर्शन जारी रहेगा। मुख्यमंत्री सुक्खू बोले बदलाव के लिए लेने पड़ते हैं कड़े फैसले, कई बार मंत्री हो जाते हैं नाराज। जब मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने कहा कि हम सत्ता सुख के लिए नहीं आए हैं, बदलाव के लिए कड़े फैसले लेने पड़ते हैं। कड़े फैसलों से कई बार मंत्रियों और विधायकों में नाराजगी हो जाती है। वह जनता और समाज हित में जब फैसले लिए जाते हैं तब थोड़े बहुत विवाद होते हैं। हालांकि कड़े फैसलों का स्वाद मीठा होता है। फिर दोहराया कि हिमाचल साल 2027 तक आत्मनिर्भर बनेगा और 2032 तक समृद्धशाली राज्य बनेगा। वह सीएम मंगलवार को देहरा में सीएम कार्यालय के उद्घाटन के उपरांत पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। बेटियां वर्दी में भी सुरक्षित नहीं, यहां महिला पुलिसकर्मी से अश्लील हरकत, कांस्टेबल पर केस दर्ज। ऊना जिले की एक पुलिस कैंटीन में कार्यरत महिला पुलिसकर्मी ने अपने साथ छेड़छाड़ एवं अश्लील हरकतें करने के आरोप पुरुष कांस्टेबल पर लगाए हैं। इस संबंध में महिला पुलिसकर्मी ने मेहतपुर पुलिस थाना में शिकायत की है। वह महिला मुख्य आरक्षी पद पर तैनात हैं। इसकी शिकायत के बाद पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत केस दर्ज कर आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है।
एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस में भरे जाएंगे मैनेजर के पद, इंटरव्यू आठ को। जे SBI life insurance private limited Amb द्वारा चार पद मैनेजर के अधिसूचित किए गए। इन पदों के लिए साक्षात्कार आठ नवंबर को प्रातः दस बजे उप रोजगार कार्यालय अंब में होगा। मैं जिला रोजगार अधिकारी ऊना अक्षय शर्मा ने बताया कि मैनेजर पद के लिए शैक्षणिक योग्यता किसी भी स्ट्रीम में स्नातक के साथ अनुभव होना अनिवार्य है। उन्होंने कहा कि सेल्स और मार्केटिंग में अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके अलावा अभ्यर्थी की आयु 18 से 45 वर्ष और वेतन प्रतिमाह पच्चीस हजार रुपये निर्धारित किया गया है। सुख की सरकार में किसे मिलेगा कैबिनेट मंत्री का तोहफा? क्या संजय होंगे सीएम के रतन या फिर घर में ही रहेगी सरदारी? हिमाचल में सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार में एक और मंत्री की एंट्री होने वाली है। जैसे ही झंडी वाली कार से जुड़ी हलचल तेज होने लगी, तलबगारों के मन में लड्डू फूटने शुरू होंगे। मैं क्या सुख की सरकार में ज्वालामुखी से विधायक संजय रतन की किस्मत जागेगी या फिर महिला कोटे के नाम पर घर में ही सरदारी रहेगी? यानी पहली बार चुनाव मैदान में उतरकर जीतने वाली कमलेश ठाकुर को तोहफा मिलेगा। इस समय कांग्रेस में दो महिला विधायक हैं, मैं दोनों पहली बार चुनाव जीती है। मैं कमलेश ठाकुर के अलावा दूसरा नाम अनुराधा राणा है। मैं यदि महिला कोटे को प्रेफरेंस मिली तो इन दो में से फैसला करना होगा, लेकिन फर्स्ट टाइम एमएलए को मंत्री पद देने से परहेजी किया जाएगा। हिमाचल में इकतीस दिसंबर तक हर हाल में कर ले ये काम, वरना नए साल से राशन कार्ड हो जाएगा ब्लॉक। जी हां, हिमाचल में डिपो के जरिए सस्ते राशन के वितरण में पारदर्शिता लाने के लिए सरकार कई तरह के प्रयास कर रही है। वह प्रदेश में सस्ते राशन में होने वाली गड़बड़ी की आशंका को रोकने के लिए राशन कार्ड धारकों की ई केवाईसी करवाई जा रही है, मैं जिसके लिए कई महीनों से निरंतर प्रक्रिया जारी है और लाभार्थियों को बार बार ई केवाईसी करवाने का मौका दिया जा रहा है। लेकिन इसके बाद भी राशन कार्ड में दर्ज तेरह लाख छिहत्तर हजार दो सौ नौ सदस्यों ने अभी तक ई केवाईसी नहीं कराई है। ऐसे में इन लोगों के पास अब इकतीस दिसंबर तक ई केवाईसी कराने का मौका है। इस अवधि तब इस अवधि तक भी अगर लाभार्थी अवसर पर लाभ नहीं उठाते हैं तो ऐसे उपभोक्ताओं के राशन कार्ड को अस्थायी तौर पर बंद किया जाएगा, जिससे उपभोक्ताओं को डिपो में मिलने वाले सस्ते राशन की सुविधा से हाथ धोना पड़ेगा। वहीं प्रदेश में राशन कार्ड में दर्ज कुल लाभार्थियों की संख्या इकहत्तर लाख बावन हजार छः सौ पैंसठ है। मैं इसमें सभी तक अभी तक सत्तावन लाख सड़सठ हजार पाँच सौ चौंसठ लाभार्थियों की ई केवाईसी हुई है। नेता प्रतिपक्ष बोले, मेरी चिंता छोड़ अपनी हिलती कुर्सी की चिंता करें मुख्यमंत्री सुक्खू। मेरी चिंता छोड़ मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू अपनी हिलती कुर्सी की चिंता करें जो कभी भी गिर सकती है। झूठी गारंटियों पर अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जिससे पड़ी फटकार के बाद मुख्यमंत्री अब असहज हो गए, मैं जिन्हें कभी भी कुर्सी छीन छीन जाने का डर सता रहा। मैं मंडी में प्रेस वार्ता के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने पलटवार करते हुए कहा कि सत्ता में आने से पहले कांग्रेस ने जो गारंटियां दी थी उसे वो पूरा नहीं कर पाई है और नतीजन आज प्रदेश सरकार का दो वर्ष का कार्यकाल पूरे देश भर में तमाशा बनकर रह गया। अब अच्छा अब तो इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी इनकी झूठी गारंटियों से असहज हो गए। मैं सत्ता में आने से पहले कांग्रेस ने जो गारंटियां दी थी उसे वो पूरा नहीं कर पाई है।
राहत भरी खबर, हिमाचल में इस दिन से बदलेगा मौसम, बारिश बर्फबारी के आसार। लंबे समय से सूखे की मार झेल रहे हिमाचल के लिए राहत भरी खबर है। वह प्रदेश के लोगों को अब जल्द ही सूखी ठंड और दिन में पड़ने वाली गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में 10 नवंबर से मौसम करवट बदलने वाला है। मौसम में बदलाव आने से प्रदेश के तीन जिलों कांगड़ा, चंबा और लाहौल स्पीति के पश्चिम क्षेत्र में ग्यारह और बारह नवंबर को बारिश और बर्फबारी होने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में सात नवंबर तक तापमान सामान्य से अधिक रहेगा, लेकिन आठ नवंबर से तापमान में गिरावट आना शुरू हो जाएगा। राशन डिपो में नहीं मिल रही दालें, तेल, दीपावली पर एक्स्ट्रा चीनी भी नहीं मिली। प्रदेश के राशन डिपो में उपभोक्ताओं को आवश्यक वस्तुएं नहीं मिल रही है। राशन डिपो में सरसों का तेल और दालें नहीं मिल रही है। बताया जा रहा है कि राशन डिपो में मिलने वाले सरसों के तेल और दालों के टेंडर न होने के कारण सप्लाई प्रभावित हुई है। मैं गौर हो कि राशन डिपो में सरसों का तेल और दालें न मिलने से लोगों को दुकानों से महंगे दाम पर राशन लेना पड़ रहा है। मैं प्रदेश के राशन डिपो में दाल चना और माह की दाल नहीं मिल रही है। मैं इसके अलावा कई जगहों पर सरसों का तेल भी नहीं मिल रहा है। मैं दूसरी ओर राशन डिपो में उपभोक्ताओं को दिवाली पर मिलने वाली अतिरिक्त चीनी का कोटा तक उपभोक्ताओं को नहीं मिला। मैं गौर हो कि Himachal Pradesh में करीब साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड उपभोक्ता हैं। मैं प्रदेश सरकार की ओर से प्रति राशन कार्ड उपभोक्ताओं को सब सब्सिडी पर तीन दालें, मालका मांस दाल चना, दो लीटर तेल रिफाइंड और सरसों, 500 ग्राम प्रति व्यक्ति चीनी और एक किलो नमक दिया जा रहा है। मैं इसके अलावा आटा और चावल केंद्र सरकार सब्सिडी पर उपलब्ध करवा रही है। इस बार दिवाली के त्यौहार पर प्रदेश के राशन कार्ड उपभोक्ताओं को प्रति परिवार के हिसाब से 500 ग्राम अतिरिक्त चीनी नहीं मिली है। किताबों से युवाओं का ज्ञान बढ़ाएगी सरकार, सीएम सैनी ने तीसरे पुस्तक मेले का किया शुभारंभ। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने आज पंचकुला में आयोजित तृतीय पुस्तक मेले का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिला कुरुक्षेत्र के गांव अरुणाय, करनाल के बड़ा गांव और झज्जर गांव मदाना में बनाए गए सरदार पटेल पुस्तकालयों का भी उद्घाटन किया। इस दौरान उन्होंने पुस्तक मेले का अवलोकन किया और कई पुस्तकों का लोकार्पण भी किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी संस्कृति और विरासत किताबों में उपलब्ध है। वह ज्ञान की रोशनी से ही जीवन में अंधकार को दूर किया जा सकता है। इस पुस्तक मेले का उद्देश्य भी हमारे ज्ञान को बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने कहा कि जहां अंधेरा घना है वहां दीप जलाना कहाँ मना है। आज एक पुस्तक भी हम पढ़ते हैं तो वो एक पुस्तक ही दीपक जलाने का काम करेगी। नायब सिंह सैनी ने कहा कि इस मेले में विभिन्न भाषाओं की हजारों पुस्तकें उपलब्ध हैं। यहाँ उपस्थित लोगों की जन भागीदारिता को देखते हुए पता चलता है कि पुस्तकें कितनी जरूरी है। रिटायर्ड कर्मी के खाते से 16 लाख साफ लिंक को ओपन करना पड़ गया महंगा।
जी हां, जिला हमीरपुर के एक सेवानिवृत्त कर्मचारी से लाखों रुपए की ठगी का मामला सामने आया है। मोबाइल फोन पर आए एक लिंक को ओपन करना व्यक्ति को महंगा पड़ गया। व्यक्ति के बैंक खाते से साथियों ने 16 लाख रुपए निकाल लिए। वे मात्र एक लिंक पर क्लिक करने के बाद लाखों रुपए अकाउंट से गायब हो गए। वे अकाउंट से लाखों रुपए गायब होने के बाद व्यक्ति ने मामला पुलिस थाना हमीरपुर में दर्ज करवाया है। व्यक्ति की शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर पुलिस ने आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। वह प्राप्त जानकारी के मुताबिक व्यक्ति निवासी गांव दुलेड़ा डाकघर हमीरपुर ने ठगी का यह मामला पुलिस में दर्ज करवाया। बताया जाता है कि व्यक्ति को उसके मोबाइल पर कोई लिंक आया। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ जानकारी मांगी गई। जानकारी साझा करने के बाद साथियों ने व्यक्ति के बैंक अकाउंट से 16 लाख रुपए गायब कर दिए। साढ़े चार लाख गाड़ियों की जांच, सवा दो करोड़ वसूली। हिमाचल में पचास हजार से ज़्यादा कीमत का सामान अब बिना ई वे बिल के एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाएगा। आबकारी कराधान विभाग ने वाहनों के निरीक्षण का दायरा बढ़ा दिया। राजस्व बढ़ोतरी में जुटे आबकारी कराधान विभाग ने इस साल अभी तक एक ई वे बिल के माध्यम से दो करोड़ इक्कीस लाख इकतालीस सौ पचहत्तर रुपये की कलेक्शन की है। मैं इनमें दो करोड़ सत्रह लाख तिरासी हजार आठ सौ सड़सठ रुपये पेनल्टी के माध्यम से जुटाए गए, जबकि तीन लाख बीस हजार तीन सौ आठ रुपये की उगाही टैक्स के तौर पर हुई है। विभाग ने मौजूदा वित्तीय वर्ष में अभी तक अलग अलग नाकों के माध्यम से चार लाख उनचास हजार चार सौ अठारह वाहनों की जांच की है। गौरतलब है कि राज्य की परिधि में एक जगह से दूसरी जगह पचास हजार से ज़्यादा कीमत का सामान ले जाने के लिए ई वे बिल की आवश्यकता है, लेकिन ज़्यादातर वाहन ज़्यादातर वाहन चालक चोर रास्तों का इस्तेमाल कर ई वे बिल के भुगतान से बचने की कोशिश कर रहे हैं। नए बजट में बड़े फेरबदल करेगी हिमाचल सरकार। मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सुक्खू ने सोमवार को यहां मंत्रिमंडल के सदस्यों के साथ बैठक कर सभी संबंधित विभागों की कार्यप्रणाली की समीक्षा की। यह बैठक मुख्यमंत्री के हमीरपुर रवाना होने से पहले हुई और इसमें सरकार के अगले बजट पर लंबी चर्चा हुई है। पूंजीगत व्यय को फोकस करने के लिए राज्य सरकार अगले बजट में बड़े परिवर्तन करने जा रही है। मैं इसको लेकर एक तरफ अधिकारियों के स्तर पर विभागों के साथ बैठक चल रही है, मैं तो दूसरी ओर मुख्यमंत्री ने मंत्रियों से चर्चा की है। वर्तमान वित्त वर्ष के लिए राज्य सरकार ने करीब अंठावन हजार करोड़ का बजट दिया था, लेकिन अगले साल बजट के साइज में भी परिवर्तन होगा। मुख्यमंत्री ने कहा, राज्य का समावेशी विकास सुनिश्चित करने के लिए प्रदेश सरकार ने सरकार गांव के द्वार कार्यक्रम शुरू किया है, ताकि राज्य के दुर्गम क्षेत्र में रहने वाले लोग लाभान्वित हो सकें। उन्होंने मंत्रिमंडलीय सदस्यों को इस कार्यक्रम के तहत लोगों से संवाद स्थापित करने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि व्यवस्था परिवर्तन के ध्येय के साथ शुरू हुई प्रदेश को आत्मनिर्भर राज्य बनाने की संकल्पना को संकल्पना को साकार करने की दिशा में सभी को समावेशी प्रयास करने की आवश्यकता है।
सरका घाट के जवान सुखदेव का हृदयघात से लेह में निधन, राजकीय सम्मान के साथ हुआ अंतिम संस्कार। जो उपमंडल सरका घाट के वीर सपूत हवलदार सुखदेव सिंह का देश की सीमाओं की रक्षा के लिए लेह यानी केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख क्षेत्र में सेवा देते हुए हृदयघात से निधन हो गया। मैं सब घर पहुंचने पर चीख पुकार मच गई। मैं वहीं जमसाई गांव के जाबाज सुखदेव आर्मी की आर्टली रेजिमेंट में 24 वर्ष सेवा दे रहे थे। मैं उनके आकस्मिक निधन से सरका घाट क्षेत्र में शोक की लहर दौड़ गई है। किन्नौर से इस साल मंडियों में गया 45 लाख पेटी सेब, जिले में पाँच साल में रिकॉर्ड उत्पादन। साल 1970 से अब तक किन्नौर जिलों में इस साल सेब का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है। इस वर्ष जिले से सेब की 45 लाख पेटियां देश और प्रादेशिक विभिन्न मंडियों के लिए भेजी जा चुकी है। मैं जिले में अब तक सबसे अधिक सेब उत्पादन साल 2022-23 में हुआ था। इस वर्ष जिले में सेब की 41 लाख से अधिक पेटियों का उत्पादन हुआ था। मैं अब यूनिवर्सल कार्टन लागू होने से भी बागवानों को खासा खासा मुनाफा हो रहा है। मैं गौर हो कि जनजातीय जिला किन्नौर में उगने वाला सेब अपने स्वाद, मिठास और गुणवत्ता के लिए प्रदेश भर में मशहूर है। सीनियरिटी मामला उपनिदेशक सहित प्रधानाचार्य प्रमोशन पर रोक। जो शिक्षा विभाग में होने वाली जिला उपनिदेशक सहित प्रधानाचार्य प्रमोशन पर रोक लग गई है। ऐसे में पात्र शिक्षकों को इसके लिए और इंतजार करना पड़ेगा। जानकारी के अनुसार मामला शिक्षकों की ज्वाइंट सीनियरिटी का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है। मामले पर हाईकोर्ट से फैसला आने के बाद शिक्षकों ने इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है, जिसके बाद सरकार ने इसमें रोक लगा दी है। सरकार अब इसमें अंतिम फैसले का इंतजार करेगी, इसके बाद ही प्रमोशन प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। बताया जा रहा है कि इस प्रमोशन के लिए दो जैसे दो क्वार्टर यानी हेडमास्टर से प्रधानाचार्य और प्रवक्ता से प्रधानाचार्य पात्र हैं। यह कोटा साठ अनुपात चालीस का रहता है, लेकिन प्रवक्ता इस कोटे को बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में मामले की सुनवाई दो दिसंबर तक होनी है। छह अलग अलग पोस्ट कोड के कुल चौदह पदों के परिणाम घोषित। Himachal Pradesh राज्य चयन आयोग ने छह अलग अलग पोस्ट कोड के कुल चौदह पदों के लिखित परीक्षाओं के परिणाम घोषित कर दिए हैं। इनमें पोस्ट कोड नौ सौ अड़सठ हॉस्टल सुपरिटेंडेंट एवं पीटीआई और पोस्ट कोड नौ सौ सत्तासी असिस्टेंट केमिस्ट के एक पद, पोस्ट कोड नौ सौ इक्यानवे वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर के दो पदों, पोस्ट कोड नौ सौ तिरानवे वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर मशीनिस्ट के चार पदों, पोस्ट कोड एक हज़ार चार कनिष्ठ अभियंता और पोस्ट कोड एक हज़ार छः प्रिजर्वेशन असिस्टेंट के तीन तीन पदों के लिखित परीक्षाओं के परिणाम शामिल हैं। बता दें कि H H P R C A के सचिव डॉक्टर विक्रम महाजन ने बताया कि ये सभी परिणाम आयोग की website H P R C A H P G O V in पर उपलब्ध करवा दी गई है। मैं उन्होंने बताया कि लिखित परीक्षाओं के परिणामों की घोषणा के साथ ही उत्तीर्ण उम्मीदवारों की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की तिथियां भी निर्धारित कर दी गई है। उन्होंने बताया कि पोस्ट कोड नौ सौ सड़सठ, नौ सौ सतासी और एक हज़ार चार की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उन्नीस नवंबर को होगी, मैं जबकि पोस्ट कोड नौ सौ इक्यानवे, नौ सौ तिरानवे तथा एक हज़ार छः की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बीस नवंबर को निर्धारित की गई है।
पुलिस विभाग में चौदह कर्मचारियों के तबादले जाने किसे कहां मिला तैनाती। जब प्रदेश पुलिस विभाग ने चौदह कर्मचारियों के तबादला आदेश जारी किए। इसके तहत कांस्टेबल आशुतोष कुमार को फिफ्थ से सेकंड आईआरबी, पूजा शर्मा शिमला से टीटीआर, सन्नी कुमार टीटीआर से ऊना, नरेश कुमार लाहौल स्पीति से स्टेट विजिलेंस व बिनस कुमारी को फिफ्थ से फोर्थ आईआरबी स्थानांतरित किया गया। इसी तरह एचएएसआई थारचेन छेरिंग को स्टेट विजिलेंस से लाहौल स्पीति व हरदेव सिंह को सीआईडी से थर्ड आईआरबी, एचएचसी कुलबीर सिंह को बिलासपुर से सीआईडी, गर्गेश कुमार को स्टेट विजिलेंस से सीआई सीआईडी, गीता वर्मा को शिमला से सीआईडी, पावना देवी को कांगड़ा से सीआईडी, विजय कुमार को सीआईडी से सिक्स्थ आईआरबी, एच अच्छा एचसी बलबीर सिंह को सीआईडी से थर्ड आईआरबी व पवन कुमार को बिलासपुर से फर्स्ट आईआरबी भेजा गया है। सीएम सुक्खू करेंगे मां बेटे के मिलन का प्रतीक अंतर्राष्ट्रीय श्री रेणुका जी मेले का शुभ आरंभ। जी मां बेटे के मिलन का प्रतीक अंतर्राष्ट्रीय मेला श्री रेणुका जी का शुभ आरंभ मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू करेंगे, जबकि समापन समारोह में मुख्य अतिथि राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल होंगे। वह डीसी सिरमौर एवं श्री रेणुका जी विकास बोर्ड के उपाध्यक्ष सुमित खिमटा ने बताया कि ग्यारह नवंबर को मुख्यमंत्री ददाहू से भगवान परशुराम जी की शोभा यात्रा का शुभारंभ करेंगे। वह शाम को मुख्यमंत्री भगवान परशुराम मंदिर में पूजा अर्चना के बाद विकासात्मक प्रदर्शनियों का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद रेणु मंच से जन समूह को संबोधित करेंगे। मैं शाम सात बजे पहली सांस्कृतिक संध्या का आयोजन होगा। मैं डीसी ने बताया कि बारह नवंबर को प्रातः चार बजे से पवित्र झील श्री रेणुका जी में एकादशी स्नान एवं भजना अच्छा भजनामृत होंगे। मैं दोपहर को दंगल और शाम छह बजे दूसरी सांस्कृतिक संध्या का आयोजन होगा। मैं तेरह नवंबर की शाम को प्रारंभिक वाद्य दलों की प्रस्तुति और तत्पश्चात तीसरी सांस्कृतिक संध्या होगी। इसी तरह चौदह नवंबर को भी पारंपरिक वाद्य दलों की प्रस्तुति और तीसरी सांस्कृतिक संध्या का आयोजन होगा। ऊना में बनेगा एक मॉडल सोलर गांव, सस्ती और स्वच्छ बिजली प्रदान करना है उद्देश्य। प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत ऊना जिले के एक गांव को मॉडल सोलर गांव के रूप में विकसित किया जाएगा। इस योजना के तहत गांव में सौर ऊर्जा को बढ़ावा देने और बिजली की जरूरतों को स्वच्छ ऊर्जा से पूरा करने के लिए एक करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान किया गया। मैं जिला स्तर पर योजना के कार्यान्वयन की समीक्षा के लिए गठित समन्वय समिति यानी कि डीएलसीसी के अध्यक्ष और उपायुक्त जतिन लाल ने यह जानकारी दी। उपायुक्त जतिन लाल ने बताया कि प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत चयनित गांव को सौर ऊर्जा पर आधारित एक आदर्श गांव के रूप में विकसित किया जाएगा। इस पहल का उद्देश्य ग्रामीणों को सस्ती और स्वच्छ बिजली प्रदान करना है। वह साथ ही गांव में उन्नत अतिरिक्त बिजली को ग्रिड में भेजकर आर्थिक लाभ प्राप्त करने का अवसर भी मिलेगा। दोस्तों, खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को हिमाचल और देश विदेश की किस कोने से बैठकर देख रहे हैं। Thank you, all the best. जय हिंद, जय हिमाचल। साथ ही छठ महापर्व की आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं।